Petvet Town में दोस्तों आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम जानेंगे HEALANT स्प्रे के बारे में कि HEALANT स्प्रे है ये पशु में कौन-कौन सी कंडीशन में, कौन सी बीमारियों में अपन यूज़ कर सकते हैं और इसका उपयोग अपन कैसे करें, दिन में कितनी बार करें। तो दोस्तों सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को भी दबाएँ। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। HEALANT स्प्रे है दोस्तों, ये विरबैक कंपनी की आती है। ये स्प्रे के साथ साथ में अपने को क्रीम फॉर्म में भी अवेलेबल है। ये अपन क्रीम अगर इसकी यूज़ करना चाहें, कोई जानवर इजीली लगवा लेता है तो वहाँ पे क्रीम फॉर्म में भी यूज़ कर सकते हैं। हालांकि क्रीम फॉर्म के इसके रिजल्ट बहुत अच्छे हैं स्प्रे की बजाय। और दोस्तों ये स्प्रे जो है, स्प्रे भी अपन यूज़ कर सकते हैं जहाँ पे जानवर जल्दी से हाथ नहीं लगवाता है या अपने को मालिश नहीं करने देता है और लगवाने नहीं देता है, तो वहाँ पे अपने दूर से स्प्रे भी अपन कर सकते हैं। इस बोतल के साथ में एक पंप आता है स्प्रे करने के लिए, इसको ऊपर टाइट करके अपन लगा सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि HEALANT जो स्प्रे है पशुओं में कौन-कौन सी बीमारियों में कौन सी कंडीशन में अपन यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों पशुओं में सबसे ज़्यादा अगर जहाँ पे इसका यूज़ होता है वो है Mastitis. Mastitis में अगर क्या है कि कभी-कभी देखते हैं कि जो अडर है, जो अयन है पशु का, वहाँ पे स्वेलिंग हो जाती है, काफ़ी रेडनेस हो जाती है। तो उस स्वेलिंग रेडनेस को ख़त्म करने के लिए अपन HEALANT स्प्रे का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये HEALANT स्प्रे है एंटी इन्फ्लामेटरी है, कहीं भी दर्द है, सूजन है, उसको ख़त्म करती है, उसको जो कम करने का ये काम करती है। ज़्यादातर ये थनैला में दोस्तों यूज़ करते हैं। थनैला में जहाँ पे जैसे मतलब मैंने बताया कि रेडनेस हो जाती है, काफ़ी स्वेलिंग आ जाती है, सूजन आ जाती है, वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। arthritis है, पशुओं के जोड़ों में समस्या आ जाती है, जोड़ों में दर्द है, पशु के सूजन है, वहाँ पे भी इस HEALANT स्प्रे को यूज़ में लाया जा सकता है। कभी-कभी देखते हैं कि पशु नीचे गिर जाता है किसी कारण से, तो उसके पैर में मोच आ जाती है या कंधे पे कहीं मोच आ जाती है, जिसकी वजह से क्या है कि वहाँ पे स्वेलिंग हो जाती है और साथ में पेन भी जानवर महसूस करता है। उस कंडीशन में भी दोस्तों ये जो अपन HEALANT स्प्रे है वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये जोड़ों के दर्द को और सूजन को भी ये दोस्तों कम करता है। कभी-कभी दोस्तों जो भारवाहक जो जानवर है, जैसे बैल है, जहाँ पे जुताई के लिए जिनको काम में लिया जाता है या भार ढोने में काम में लिया जाता है, तो उनकी जो गर्दन की जो मसल्स है वहाँ पे क्या है कि एक तरह से बड़ी गांठ बन जाती है। तो उस जो गांठ को कम करने के लिए, वहाँ की जो इन्फ्लामेशन है उसको कम करने के लिए भी दोस्तों HEALANT स्प्रे का यूज़ किया जा सकता है। और HEALANT अगर अपन को क्रीम मिलती है तो उसको भी दोस्तों अपन यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जो भारवाहक एनिमल है उनमें जो गर्दन के ऊपर अपने को ये जो समस्या दिखाई देती है तो वहाँ पे अपन दोस्तों यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों अब बात आती है कि HEALANT जो क्रीम है अपने को यूज़ कैसे करनी है। दोस्तों अगर जिस भी पार्ट पे अपन यूज़ कर रहे हैं, अगर अपन जो गाय है, भैंस है, उसको Mastitis हो गया है, तो वहाँ पे एक तो अपन थोड़ा सा वार्म वाटर लेवें, हल्का गुनगुना पानी लेवें, वहाँ से उस एरिया को साफ़ करें। उसके बाद क्लीन करने के बाद में क्या करें कि ये HEALANT स्प्रे अपने वहाँ पे कर सकते हैं। और करनी कैसे है इनमें, इसे दिन में दो बार अपन यूज़ कर सकते हैं। अगर अपन क्रीम फॉर्म में कहीं पे यूज़ कर रहे हैं तो क्रीम फॉर्म में वो भी अपन ऐसी लगानी है, उस पर्टिकुलर पार्ट को अच्छे से साफ़ करें वार्म वाटर से हल्के से, और साफ़ करने के बाद वहाँ पे क्रीम अपन अच्छे से इसको लगा सकते हैं। और दोस्तों ये जो अपन दिन में दो बार अपन यूज़ करें, सुबह और शाम अपन इसको यूज़ कर सकते हैं। इसको डायरेक्ट धूप में न रखा जाए, बच्चों की पहुँच से दूर रखा जाए। जब भी इसको आप यूज़ करते हैं तो थोड़ी सेफ्टी रखें, आँखों में न जाए, आप इस बात का भी ध्यान रखें। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा और साथ ही साथ आप इसका यूज़ करने से पहले एक बार अपने पशु चिकित्सक से परामर्श ज़रूर लेवें। धन्यवाद।